इस वीडियो में आज हम व्यापम के द्वारा बार बार पूछे जाने वाले ट्वेंटी प्रश्न कवर करेंगे। सबसे पहला प्रश्न है कि इको पर्यटन विकास बोर्ड गठित करने वाला देश का एकमात्र राज्य कौन सा है? तो आप हमेशा याद रखिएगा कि इको पर्यटन विकास बोर्ड का गठन करने वाला हमारे भारत देश का पहला राज्य है, वो है मध्य प्रदेश। और मध्य प्रदेश इस तरह का एकमात्र राज्य है जिसने इको पर्यटन विकास बोर्ड गठित कर रखा है। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसी वर्ष 2009 में भारत के सात आश्चर्यों में सम्मिलित किया गया है? तो आप याद रखिएगा वर्ष 2009 में भारत के सात आश्चर्यों में सम्मिलित किया गया है खजुराहो को। किसको भाई? खजुराहो को। आप याद रखिएगा खजुराहो कहाँ पर है भाई? मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में खजुराहो जो है छतरपुर में है। फिर बात आती है खजुराहो के मंदिरों का निर्माण भाई किसने कराया? तो खजुराहो के मंदिरों का निर्माण भाई चंदेल शासकों ने कराया। नेक्स्ट प्रश्न है कि ग्वालियर दुर्ग का निर्माण किस शासक के द्वारा करवाया गया? तो आप याद रखिएगा कि ग्वालियर के दुर्ग का निर्माण करवाया गया राजा सूरज सेन के द्वारा। हमेशा याद रखें, इसे आसान तरीके से याद रखने का एकमात्र तरीका है कि ग्वालियर का दुर्ग भाई कैसे, ग्वालियर का किला भैया सूरज की तरह चमकता है। कैसे चमकता है? सूरज की तरह। तो राजा सूरज सेन इसका निर्माण कराएंगे कब भाई? 525 ईस्वी में इस जो है इसका निर्माण कराएंगे। अगला प्रश्न है ग्वालियर दुर्ग का निर्माण जो है कब हुआ? जस्ट अभी मैंने आपको बताया 525 ई में ग्वालियर दुर्ग का निर्माण हुआ। प्रश्न बनता है कि ऐसा कौन सा दुर्ग है जिसमें पांच द्वार स्थित हैं? आप याद रखिएगा ऐसा दुर्ग जिसमें पांच द्वार स्थित हैं यह है ग्वालियर का दुर्ग। अब आप छात्रों में से किस किस छात्र को पता है कि ग्वालियर के दुर्ग में कौन कौन से पांच द्वार हैं, सभी आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस किले को किलों का सिरमौर कहा जाता है? क्या भाई किलों का सिरमौर कहा जाता है? इस प्रश्न को भाई फाइव स्टार लगा लो आप सभी, ठीक। और मैंने पहले ही कहा ऐसे प्रश्न करा रहा हूँ जो व्यापम के द्वारा बार बार पूछे गए हैं और पर्यटन टॉपिक के प्रश्न भाई। तो किलों का सिरमौर कहा जाता है ग्वालियर दुर्ग को। प्रश्न बनता है कि चंदेरी के पास पंद्रहवीं सदी में निर्मित पुराने मदरसों को किस रूप में जाना जाता है? तो इन्हें जाना जाता है चंदेरी के पास जो मदरसे हैं इन्हें उज्जर के नाम से, किस नाम से भाई? उज्जर के नाम से जाना जाता है। प्रश्न बनता है कि मध्य प्रदेश का ताम्रपाषाण के स्थल निम्नलिखित में से कौन सा है? तो ताम्रपाषाण के स्थल एरड़ भी है, कायता भी है और नवदा टोली भी है। यह तीनों के तीनों जो स्थल है भाई मध्य प्रदेश के कैसे हैं? ताम्रपाषाणिक स्थल है, इतना आप याद रखें।
नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन दुनिया का एकमात्र ऐसा मंदिर है जिसके पट वर्ष में एक बार खुलते हैं और 24 घंटे के लिए केवल पूरे साल में एक बार जिसके पट खोले जाते हैं या किस जिसका दरवाज़ा खोला जाता है। तो आप याद रखें ये दुनिया का ऐसा एकमात्र मंदिर है जो पूरे साल में केवल एक बार 24 घंटे के लिए खोला जाता है। ये है नागचंद्रेश्वर मंदिर। अरे भाई नागचंद्रेश्वर मंदिर कहाँ पर है? तो यह हमारा उज्जैन में है नागचंद्रेश्वर मंदिर। प्रश्न आता है कि मध्य प्रदेश के किस वर्ष राज्य पर्यटन विकास निगम का गठन किया गया मध्य प्रदेश में? हमें याद रखें कि मध्य प्रदेश में राज्य पर्यटन विकास निगम का गठन किया गया वर्ष 1978 में। ठीक है भाई, प्रश्न बनता है कि कहाँ पर गणेश की प्रतिमा विश्व की सबसे बड़ी गणेश प्रतिमा मानी जाती है? तो भाई विश्व की सबसे बड़ी गणेश प्रतिमा मानी जाती है और यह प्रतिमा कहाँ की है भाई? ये प्रतिमा है इंदौर की। ठीक है, इंदौर की प्रतिमा है गणेश प्रतिमा जो विश्व की सबसे बड़ी गणेश प्रतिमा मानी जाती है। प्रश्न बनता है कि मध्य प्रदेश का ऐसा कौन सा शहर है जिसे मंदिरों के शहर के नाम से भी जाना जाता है? कमेंट करके बताइएगा भाई, कौन सा ऐसा शहर है जिसे मंदिरों का शहर कहा जाता है? तो आप याद रखें मंदिरों का शहर कहा जाता है भाई उज्जैन को। किसको? उज्जैन को कहा जाता है मंदिरों का शहर। उज्जैन को तो भाई मंदिरों का शहर है और इसे धार्मिक नगरी भी कहते हैं उज्जैन को। ठीक, प्रश्न बनता है अगला कि पिपरिया एक पुरातात्विक स्थल है जो मध्य प्रदेश के कौन से जिले में स्थित है? बड़ा प्यारा सा शानदार सा प्रश्न है भाई, तो हम इसे याद रखें पिपरिया एक पुरातात्विक स्थल है और यह मध्य प्रदेश के सतना में है भाई। कहाँ पर है? सतना में है ये। अब आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि जो एरड़ है भाई, एरड़ ये कहाँ पर है? आपके समक्ष विकल्प है मंदसौर, रायसेन, सतना, होशंगाबाद या फिर विकल्प ई मैं दे रहा हूँ आपके लिए सागर। बताइएगा एरड़ निम्नलिखित में से कहाँ पर है, कौन से जिले में है? कमेंट करके बताइएगा सभी। अगले प्रश्न पर आते हैं कि मध्य प्रदेश का ऐसा कौन सा पुरातात्विक स्थल है जहां से भारत में भाई सती प्रथा के साक्ष्य प्राप्त हुए? बड़ा आसान सा प्रश्न, अभी जस्ट ऊपर भी मैंने आपसे पूछा था कि एरड़ कहाँ पर है, तो देखो एरड़ कहाँ पर है भाई? एरड़ है हमारा सागर में। एरड़ कहाँ पर है? एरड़ है हमारा सागर में। ठीक है भाई, अब देखिएगा क्या है कि सती प्रथा के साक्ष्य कहाँ पर मिले हैं भाई हमारे मध्य प्रदेश में? तो भाई ये एरड़ से ही मिले हैं और एरड़ कहाँ पर है? सागर में है। यहाँ से सती प्रथा के साक्ष्य मिले हैं। प्रश्न बनता है कि पुरातात्विक स्थल कायथा का उत्खनन जो है किसने करवाया था?
तो हमें इसे याद रखें, कायथा पुरातत्व के स्थल का उत्खनन करवाया गया वी एस वाकणकर के द्वारा। किसके द्वारा भाई? वाकणकर के द्वारा करवाया गया। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस पुरातत्व के स्थल की खोज का श्रेय भाई एच डी सांकलिया को जाता है? किनको भाई? एच डी सांकलिया ने कौन से पुरातत्व के स्थल की खोज की? अभी हमने जाना कि कायथा की खोज किसने की भाई? कायथा, तो कायथा स्थल की खोज की भाई वाकणकर ने। किसने? वाकणकर ने जो है कायथा स्थल की खोज की। एच डी सांकलिया ने किसकी खोज की? तो एच डी सांकलिया ने खोज की भाई एरण और मनौती, नवदा टोली, इन सभी में इनका जो है सहयोग रहा था। ठीक है भाई, इन्होंने किया इसका खोज। प्रश्न बनता है कि मध्य प्रदेश में सांची के स्तूप में देखी जाने वाली सजावट की शैली को क्या कहा जाता है? सांची के स्तूप में जो शैली यूज की गई है उस शैली को क्या कहा जाता है? याद रखिएगा, सांची के स्तूप में देखी जाने वाली जो सजावट की शैली है ये शैली है भरहुत। प्रश्न है कि पाकिस्तान के कराची में स्थित हिंगलाज शक्तिपीठ की प्रतिरूप देवी की प्रतिमा कहाँ मौजूद है? तो यह मौजूद है रायसेन में। प्रश्न है कि बादशाह हलवाई मंदिर मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? इसे लगा लो आप फाइव स्टार, हर जगह आपको ये नहीं मिलने वाला प्रश्न हर बुक में। तो बादशाह हलवाई मंदिर जो है यह हमारे मध्य प्रदेश के जबलपुर में है, बादशाह हलवाई मंदिर। प्रश्न बनता है कौन सा ऐसा पर्यटन स्थल है जो जबलपुर में स्थित है? तो आप हमेशा याद रखें ऐसा पर्यटन स्थल जो जबलपुर में स्थित है ये है तिलादेश्वर मंदिर, गीता धाम और मुड़िया मठ। ठीक है भाई, ये पूरे के पूरे कहाँ पर हैं? ये पूरे के पूरे हमारे जबलपुर में स्थित हैं, तिलादेश्वर मंदिर, गीता धाम और मुड़िया मठ। ठीक है भाई, चलेगा। तो मिलते हैं आपसे अगली क्लास में इसी तरह के टॉप एमपीजी के प्रश्नों के साथ, और टॉपिक वाइज आपको पूरा MPGK कवर कराया जाएगा।